हेलो गाइस, हाजिर हूँ आपके सामने फिर से एक नया कंपैरिजन वीडियो लेकर के। और आज के इस वीडियो में हम कंपेयर करने वाले हैं Qualcomm Snapdragon 765G processor को Qualcomm Snapdragon 780G processor के साथ में। दोनों ही Processor अपर मिड रेंज के Processor हैं। अब यहाँ पर हम बात करें Snapdragon 765G की, तो इस Processor के साथ में कई सारे Smartphone अभी मार्केट में अवेलेबल हैं, जैसे कि oneplusnord, Vivo V twenty Pro, Vivo X fifty Pro, Realme X fifty Pro, Mi ten Lite और oppoReno 4। इसके अलावा भी कई सारे Smartphone मार्केट में अभी अवेलेबल हैं। वहीं हम बात करें Snapdragon 780G की, तो ये Processor अभी अभी लॉन्च हुआ है और इस Processor के साथ में Xiaomi का Mi 11 Lite smartphone confirm हो चुका है और बहुत ही जल्दी मार्केट में अवेलेबल होगा। तो आज के वीडियो में कंपेयर करते हैं इन दोनों Processor को और देखते हैं कि यहाँ पर दोनों में से कौन सा Processor ज़्यादा बेटर निकल करके सामने आता है। तो बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम इन दोनों Processor की लॉन्च डेट के बारे में। तो Snapdragon 765G लॉन्च हुआ था दिसंबर 4 2019 को और Snapdragon 780G लॉन्च हुआ है मार्च 25 2021 को। यानी कि दोस्तों यहाँ पर Snapdragon 780G एकदम लेटेस्ट Processor है। और Snapdragon 765G की हम बात करें तो ये लगभग एक साल पहले लॉन्च हुआ था। आगे बढ़ते हुए हम दोनों की फैब्रिकेशन टेक्नोलॉजी के बारे में बात करें तो यहाँ पर Snapdragon 765G बना हुआ है 7 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पर और Snapdragon 780G बना हुआ है 5 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पर। अब यहाँ पर दोस्तों 7 नैनोमीटर और 5 नैनोमीटर में क्या डिफरेंस है ये मैं आपको बता देता हूँ कि जो Processor कम नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पर बना होता है वो उतना ही ज़्यादा पावर एफिशिएंट होता है, उतनी ही कम हीटिंग जनरेट करता है और उसकी परफॉर्मेंस भी ज़्यादा अच्छी होती है। और यहाँ पर दोस्तों ये 5 nm और 7 nm जब एक Processor बनाया जाता है और उसके अंदर जो ट्रांजिस्टर यूज़ किए जाते हैं उन ट्रांजिस्टर का जो साइज रखा जाता है वही इसकी फैब्रिकेशन टेक्नोलॉजी कहलाती है। तो यहाँ पर दोस्तों इस मामले में Snapdragon 780G एक बेटर Processor है। आगे बढ़ते हुए बात करें यहाँ पर Cpu कोर्स और क्लॉक स्पीड के बारे में, तो दोनों ही Processor ऑक्टा कोर हैं, यानी कि यहाँ पर आपको मल्टीटास्किंग और टास्क डिस्ट्रीब्यूशन के लिए 8-8 कोर देखने को मिलते हैं और दोनों ही Processor 64 बीट के आर्किटेक्चर पर आते हैं। और यहाँ पर दोस्तों इनके Cpu कोर्स की हम बात करें तो Snapdragon 765G के अंदर कोर्स को डिस्ट्रीब्यूट किया गया है one by one by six के रेशो में, यानी कि यहाँ पर आपको एक प्राइम कोर मिलती है जो कि है आर्म CortexA76 वाली और इसकी क्लॉक स्पीड आपको मिलती है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ तक। और अगली एक कोर आपको देखने को मिलती है गोल्ड वाली जो कि है आर्म CortexA76 वाली और इसकी क्लॉक स्पीड आपको मिलती है 2.2 गीगाहर्ट्ज़ तक। और जो बाकी की बची हुई 6 सिल्वर कोर हैं वो देखने को मिलती है आर्म CortexA55 वाली और इनकी क्लॉक स्पीड मिलती है 1.8 गीगाहर्ट्ज़ तक। और यहाँ पर ये पूरा का पूरा Cpu बेस्ड है क्रायो के 475 आर्किटेक्चर पर। इसी के कंपैरिजन में हम Snapdragon 780G के अंदर बात करें तो यहाँ पर कोर्स का डिस्ट्रीब्यूशन one by three by four के रेशो में किया गया है। और यहाँ पर फर्स्ट प्राइम कोर मिलती है आपको आर्म CortexA78 वाली और इसकी क्लॉक स्पीड मिलती है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ तक। और अगली 3 गोल्ड कोर आपको देखने को मिलती हैं और ये भी मिलती है आर्म CortexA78 वाली और इनकी क्लॉक स्पीड आपको मिलती है 2.2 गीगाहर्ट्ज़ तक। और बाकी की बची हुई 4 सिल्वर कोर जो कि एफिशिएंसी के लिए होती हैं ये मिलती है आपको ARM CortexA55 वाली और इनकी क्लॉक स्पीड है 1.8 गीगाहर्ट्ज़ तक। और ये Cpu बेस्ड है क्रायो के 670 आर्किटेक्चर पर। अब दोस्तों यहाँ पर इन दोनों ही Processor की क्लॉक स्पीड में आपको ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता, लेकिन कोर्स के नंबर में यहाँ पर हेर फेर किया गया है। दोनों ही में आपको एक एक प्राइम कोर मिलती है, दोनों ही 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पर मिलती हैं, लेकिन 765G में आपको गोल्ड कोर एक ही मिलती है, जबकि 768G में आपको गोल्ड कोर तीन मिलती हैं। और यहाँ पर ये कोर्स लेटेस्ट भी है, CortexA78 वाली कोर यूज़ की गई है। तो यहाँ पर दोस्तों इस वजह से इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी हो जाती है। एक तो यहाँ पर आपको ज़्यादा क्लॉक स्पीड वाली ज़्यादा नंबर्स ऑफ कोर मिल रही हैं, साथ ही दोस्तों यहाँ पर 780G में आपको लेटेस्ट कोर भी मिल रही हैं। तो इस मामले में यहाँ पर परफॉर्मेंस 765G से 780G की काफ़ी ज़्यादा बेहतर रहने वाली है। आगे बढ़ते हुए यहाँ पर हम GPU की बात करें तो 765G में आपको मिलता है एड्रेनो 620 GPU जो 7 नैनोमीटर पर बना हुआ है, और 780G में आपको मिलता है एड्रेनो 642 GPU और ये बना हुआ है 5 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पर। अब दोस्तों स्नैपड्रैगन 855 जो कि फ्लैगशिप सीरीज़ का Processor है, उसके अंदर आपको एड्रेनो 640 GPU मिलता है और यहाँ पर 780G के अंदर आपको एड्रेनो 642 GPU मिलता है। यानी कि दोस्तों यहाँ पर इसकी परफॉर्मेंस आपको स्नैपड्रैगन 855 के GPU से भी ज़्यादा बेटर मिलने वाली है। तो यहाँ पर डेफिनेटली इस मामले में स्नैपड्रैगन 765G से स्नैपड्रैगन 780G एक बेटर Processor है। आगे बढ़ते हुए यहाँ पर रैम सपोर्ट के बारे में बात करें तो दोनों ही Processor के अंदर आपको dual channel L P D D R four X RAM का सपोर्ट देखने को मिलता है और यहाँ पर रैम की फ्रीक्वेंसी आपको मिलेगी two one double six megahertz तक। लेकिन स्नैपड्रैगन 765G वाले Smartphone के अंदर मैक्सिमम ट्वेल्व जी बी तक रैम यूज़ की जा सकती है, जबकि स्नैपड्रैगन 780G वाले Processor के अंदर मैक्सिमम सिक्सटीन जी बी तक रैम यूज़ की जा सकती है। तो यहाँ पर दोस्तों रैम की कैपेसिटी को हम छोड़ दे तो दोनों Processor में कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलता। आगे बढ़ते हुए बात करते हैं यहाँ पर स्टोरेज सपोर्ट के बारे में, तो दोनों ही Processor E M M C five point one और U F S two point one को सपोर्ट करते हैं, लेकिन यहाँ पर Snapdragon 765G U F S three point zero वाली स्टोरेज को सपोर्ट करता है, जबकि स्नैपड्रैगन 780G में आपको यू एफ एस 3.1 की लेटेस्ट स्टोरेज का सपोर्ट देखने को मिलता है। तो यहाँ पर इस मामले में 780G थोड़ी सी ज़्यादा कैपेबिलिटी रखता है। आगे बढ़ते हुए बात करते हैं यहाँ पर कैमरा ISP के बारे में, तो स्नैपड्रैगन 765G के अंदर आपको Qualcomm Xspectra 355 dual ISP का सपोर्ट मिलता है और इस ISP के अंदर आपको डुअल कैमरा का सपोर्ट मिलता है 22 प्लस 22 मेगापिक्सल का 30 फ्रेम पर सेकंड पर और सिंगल कैमरा का सपोर्ट मिलता है 36 मेगापिक्सल का 30 फ्रेम पर सेकंड पर। और दोस्तों यहाँ पर सिंगल और डुअल कैमरा में आपको एम एफ एन आर और जेड एस एल का सपोर्ट मिल जाता है। और यहाँ पर दोस्तों ये Processor कैपेबल है 192 मेगापिक्सल तक के इमेज सेंसर को सपोर्ट करने के लिए। और वहीं पर हम बात करें स्नैपड्रैगन 780G की, तो इसके अंदर आपको Qualcomm Xspectra 570 ट्रिपल ISP का सपोर्ट देखने को मिलता है। अब दोस्तों यहाँ पर ट्रिपल ASP यूज की गई है, यानी कि यहाँ पर ये Processor तीन तीन कैमरा सेंसर को एक साथ यूज कर सकता है। तो यहाँ पर ट्रिपल कैमरा का सपोर्ट देखने को मिलता है आपको 25 मेगापिक्सल का 30 फ्रेम पर सेकंड पर। ड्यूअल कैमरा का सपोर्ट आपको मिलता है 64 प्लस 20 मेगापिक्सल का 30 फ्रेम पर सेकंड पर। सिंगल कैमरा का सपोर्ट मिलता है 84 मेगापिक्सल तक 30 फ्रेम पर सेकंड पर। और यहाँ पर इन सभी कैमरा सेंसर के साथ में आपको एम एफ एन आर और जेड एस एल का सपोर्ट मिल जाता है।
अब यहाँ पर दोस्तों अगर आपको नहीं पता हो तो मैं बता दूँ, एम एफ एन आर का फुल फॉर्म होता है मल्टी फ्रेम नॉइस रिडक्शन और जेड एस एल का फुल फॉर्म होता है जीरो शटर लेग। और यहाँ पर Snapdragon 780G भी 192 मेगापिक्सल तक के सेंसर को सपोर्ट करता है। तो यहाँ पर दोस्तों ISP के मामले में आपको Snapdragon 780G के अंदर लेटेस्ट वाली ISP मिलती है। अब यहाँ पर ISP से केवल कैमरा का सपोर्ट ही नहीं बढ़ता, यहाँ पर इमेज प्रोसेसिंग वगैरह भी काफ़ी अच्छी होती है। तो ओवरऑल कैमरा क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है लेटेस्ट वर्जन के अंदर। तो यहाँ पर भी Snapdragon 780G एक बेटर Processor है। आगे बढ़ते हुए बात करते हैं यहाँ पर नेटवर्क मॉडेम के बारे में। तो दोनों ही Processor दोस्तों यहाँ पर 5G हैं। Snapdragon 768G के अंदर आपको देखने को मिलता है स्नैपड्रैगन का X fifty two five G modem, जिसकी पीक डाउनलोड स्पीड मिलती है 3.7 Gbps तक 5G network पर, और पीक अपलोड स्पीड मिलती है 1.6 Gbps तक 5G network पर। और Snapdragon 780G की हम बात करें तो यहाँ पर आपको Snapdragon X53 5G modem देखने को मिलता है और यहाँ पर पीक डाउनलोड स्पीड मिलती है 3.3 Gbps तक और पीक अपलोड स्पीड मिलती है 1.2 Gbps तक। अब दोस्तों यहाँ पर एक मजे की बात यह है कि Snapdragon 780G के अंदर आपको लेटेस्ट मॉडम देखने को मिलता है, फिर भी यहाँ पर डाउनलोड और अपलोड स्पीड आपको कम देखने को मिलती है। तो हो सकता है कि दोस्तों नेटवर्क रेंज के मामले में इस मॉडेम के अंदर थोड़े बहुत चेंजेस किए गए हैं, इस वजह से यहाँ पर स्पीड आपको कम देखने को मिलती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो स्पीड शो की गई है ये हमें रियल लाइफ में तो मिलती नहीं है, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मैक्सिमम कितनी स्पीड को सपोर्ट करता है। यहाँ पर हमें ओवरऑल Smartphone में कौन सा ज़्यादा बेटर स्पीड दे पाता है। तो यहाँ पर 780G के अंदर आपको लेटेस्ट वर्जन देखने को मिलता है, तो यहाँ पर दोस्तों आपको इसके अंदर ज़्यादा कनेक्टिविटी मेरे हिसाब से देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर एंतुतु स्कोर के बारे में। तो Snapdragon 765G का एंतुतु स्कोर निकल करके आया है 3,20,000 के आसपास और Snapdragon 780G का एंतुतु स्कोर निकल करके आया है पाँच लाख सड़सठ हज़ार के आसपास। अब दोस्तों यहाँ पर इन दोनों ही Processor के एंतुतु स्कोर में लगभग 2,40,000 पॉइंट्स का डिफरेंस है। तो यानी कि दोस्तों यहाँ पर Snapdragon 780G की परफॉर्मेंस इस एंतुतु स्कोर के हिसाब से कहीं कहीं ज़्यादा रहने वाली है Snapdragon 765G से। अब यहाँ पर दोस्तों 780G के इस एंतुतु स्कोर में थोड़ा सा वेरिएशन आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि दोस्तों अभी इस Processor के साथ में एक भी Smartphone मार्केट में नहीं है। लेकिन Xiaomi की तरफ से कंफर्म हो गया है कि Xiaomi के Mi 11 Lite Smartphone में हमें ये Processor देखने को मिलेगा और उसी की तरफ से एक स्क्रीनशॉट सामने आया है जहां पर ये स्कोर निकल करके सामने आया है। अब दोस्तों ये रियल है या नहीं इसके बारे में अभी कोई कंफर्मेशन नहीं है, और अगर ये रियल है तो दोस्तों यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस आपको इस सीरीज़ के नए वाले Processor में देखने को मिल रहा है। अब बात करते हैं दोस्तों कंक्लूजन की कि आखिर Snapdragon 780G कितना ज़्यादा बेटर है। तो दोस्तों यहाँ पर फैब्रिकेशन प्रोसेस भी आपको बेटर मिलती है 5 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी की। Cpu में हम बात करें तो Cpu में भी आपको नंबर्स ऑफ कोर्स ज़्यादा मिलती हैं जिनकी क्लॉक स्पीड ज़्यादा है, और 4 कोर आपको बिल्कुल लेटेस्ट मिलती है CortexA78 वाली। GPU की हम बात करें तो GPU भी आपको Snapdragon 780G में बिल्कुल लेटेस्ट वाला मिलता है, Snapdragon और यहाँ पर एंतुतु स्कोर में भी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलता है। तो यहाँ पर दोस्तों ये क्लियर है कि इन दोनों Processor में से Snapdragon 780G definitely एक बेटर Processor है और काफ़ी बेटर परफॉर्मेंस आपको Snapdragon 765G से निकाल करके देगा। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड के साथ में और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।